जरा सोचिए, जब देश की संपत्ति बिकने लगे उस देश का आलम क्या होगा। ऐसा ही पड़ोसी देश Pakistan का हाल हो गया है। Pakistan की आर्थिक हालात इतनी खराब होती जा रही है कि कंगाली की नौबत आ गई है। Pakistan सिर्फ कंगाल ही नहीं हो रहा, बल्कि अब हालात ये हो गए हैं कि सरकारी संपत्ति बेचने के भी बात हो रही है। Pakistan का खरीदार भी कोई नहीं है। शायद यही वजह है कि अपने देश की संपत्ति दूसरे देश को बेचने पर मजबूर होना पड़ रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हो गया और क्यों हो गया। Pakistan सरकार का मानना क्या है तो वो भी जान लीजिए। द एक्सप्रेस ट्रिब्यून की एक रिपोर्ट के मुताबिक नकदी की कमी से जूझ रहे Pakistan की कैबिनेट ने विदेशों में संपत्ति बेचने की सभी प्रक्रियाओं को दरकिनार करने के लिए एक अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। Pakistan की shehbaz sharif सरकार ने यह फैसला देश को कर्ज लौटाने से चुकने से बचने के लिए किया है। Pakistan सरकार का ऐसा मानना है कि इस फैसले से देश गर्त में जाने से बच सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan ने विदेशी देशों को Pakistan के संपत्ति की इमरजेंसी बिक्री के माध्यम से देश को दिवालिया होने से बचाने के लिए छह प्रासंगिक कानूनों को दरकिनार किया। इसके अलावा नियामक जांच को भी समाप्त कर दिया। Pakistan सरकार का ये कदम उसकी हताशा और निराशा को दर्शाता है। Pakistan सरकार के इस फैसले के बाद अब कैबिनेट कमेटी के फैसले को न तो अदालतों में चुनौती दी जा सकती है और न कोई जांच एजेंसी इन सौदों की जांच कर सकती है। यह अंतर सरकारी वाणिज्यिक लेन देन अध्यादेश 2022 कैबिनेट को इतना शक्तिशाली बना देता है कि यह देश के राज्यों या प्रांतों की जमीनों को देने या फिर विदेशी देशों के साथ लेन देन करने के लिए पूरी तरह से छूट देता है। हालांकि रिपोर्ट में बताया गया है कि अभी तक Pakistan के राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने इस अध्यादेश का हस्ताक्षर नहीं किए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक संयुक्त अरब अमीरात ने मई के महीने में Pakistan बैंकों के खाते रुपए जमा करने से इनकार कर दिया था, क्योंकि Pakistan पिछले कर्ज के रुपए संयुक्त अरब अमीरात को वापस नहीं लौटा पाया था, जिसकी वजह से उसने यह कदम उठाया। पाकिस्तानी मूल के अर्थशास्त्री आतिफ मियां ने कुछ दिन पहले ही इसके लिए बड़ी चेतावनी दी थी। आतिफ मियां ने कहा था कि आने वाले दिनों में पाकिस्तानी रुपए की कीमत गिर जाएगी और तब स्थितियां और भी बिगड़ जाएगी। उन्होंने कई बार सोशल मीडिया पर Pak को आगाह किया और बीते महीनों के दौरान पाकिस्तानी रुपए में 20% की गिरावट भी दर्ज की गई। उन्होंने कहा कि देश में ऊर्जा से लेकर दवाइयों और यहां तक खाने की चीजों को भी आयात किया जा रहा है। Pakistan का रुपया इस सप्ताह मूल्य का 8.3% गिर गया है। यह नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे के बाद से सबसे अधिक गिरावट है, जो सरकार के सामने आने वाली चुनौतियों की गंभीरता को दर्शाता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF ने एक शर्त रखी है, Pakistan के मामले को तब तक बोर्ड के पास नहीं ले जाया जा सकता जब तक कि वह वित्त पोषण अंतर को पाटने के लिए मित्र देशों से 4 बिलियन अमेरिकी डॉलर की व्यवस्था नहीं करता। ऐसे में Pakistan के पास अपनी संपत्ति बेचने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता दिख रहा है। कंगाल Pakistan अब खुद को कैसे बचाएगा, ये भी देखना लाजमी होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, News Tak.